हे गाइज, मैं हूं डीके, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो गाइज, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप इस तरह का डीजे सॉन्ग के लिए पोस्टर बैनर कैसे बना सकते हैं। जैसे कि आप डीजे मिक्सिंग करते हैं, उसके लिए थंबनेल बनाना चाहते हैं, उसके लिए पोस्टर बनाना चाहते हैं, तो आप कैसे बनाएंगे, आज के इस वीडियो में ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से Pixellab को सर्च करके इंस्टॉल करके आपको Pixellab को ओपन करना है। जब आप Pixellab को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर इस तरह का डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक न्यू टेक्स्ट मिलेगा, तो आपको ऊपर डिलीट वाले ऑप्शन से इस टेक्स्ट को डिलीट करना है। अब आपको नीचे आना है फोर्थ नंबर पे, साइड में आपका फोर्थ नंबर है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप इमेज साइज पे जाएंगे और यहाँ से क्लिक करके आपको इसका इमेज साइज यूट्यूब थंबनेल का रख लेना है और ओके कर देना है। इसके बाद आप यहाँ से ट्रांसपेरेंट पे क्लिक कर देंगे। अगर आप कलर देना चाहते हैं तो यहाँ से आप कलर वाले ऑप्शन से कोई भी कलर दे सकते हैं, आप जो भी कलर रखना चाहते हैं। नहीं तो अगर आप यहाँ पर कोई बैकग्राउंड डाउनलोड किए हैं, कोई बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं तो बैकग्राउंड को कैसे लगाएंगे, तो ऊपर आपको जो प्लस वाला सिंबल दिख रहा है, प्लस वाला आइकॉन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है। फ्रॉम गैलरी से आपको कोई भी बैकग्राउंड जो रखे हैं सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि इस तरह से हमारा बैकग्राउंड है, हम सिलेक्ट कर लेते हैं और ओके कर देना है। इस बैकग्राउंड को आपको खींच के बड़ा कर देना है। यहाँ से अच्छे से आप यहाँ पर खींच के बड़ा कर देंगे, आपका सेट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर कुछ पीएनजी इमेजेस लगाने हैं, तो उसके लिए आप प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और यहाँ से सबसे पहले आपको अपना नाम है, जो स्टिकर है, आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि इस तरह से अजय डीजे, डीजे अजय गोरखपुर जो भी है, मतलब इस तरह का स्टिकर आपको सेलेक्ट करके क्रॉप करना है और ओके करके आपको इसे छोटा करके आपको सबसे ऊपर रखना है। यहाँ पर आप रख लेंगे, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। जो अगला इमेज है आपको प्लस पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी से लेना है। अगला इमेज कुछ इस तरह का है, इस तरह सा, इस तरह का जो हेडफोन का है आपको सेलेक्ट करना है। ऐसे भी क्रॉप करके आपको ओके करना है। इस इमेज को आप छोटा करके यहाँ पर रखेंगे, यहाँ पर ऊपर। इसके बाद आपको इसी तरह से अगला इमेज सेलेक्ट करना है फ्रॉम गैलरी से। अगला इमेज कुछ इस तरह का है। यहाँ पर आपको सारे इमेज को फ्रॉम गैलरी से इसी तरह से सिलेक्ट करना है और क्रॉप करके आपको छोटा करके आपको जहाँ भी लगाना चाहते हैं, यहाँ पर नीचे लगाना चाहते हैं या ऊपर, आप कहीं भी लगा सकते हैं। इसी तरह से आपको सारी इमेज को सिलेक्ट करना है। अब हम कुछ इस तरह का इमेज सेलेक्ट करेंगे और इसे भी यहाँ से क्रॉप करेंगे और ओके करके इस इमेज को आपको यहाँ पर रखना है साइड में, यहाँ से इस तरह से आपको रख लेना है। इसके बाद आपको सिंगर का इमेज लगाना है। जो भी सिंगर है आप फ्रॉम गैलरी में जाएंगे, आप जो भी सिंगर है सिंगर का इमेज सेलेक्ट कर लेंगे। तो कुछ इस तरह का सिंगर का इमेज है जो भी है सिलेक्ट करना है और इस इमेज को आपको यहाँ पर रख लेना है। यहाँ पर अच्छे से रख लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ से इसका साइज बड़ा कर देना है। इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जाना है थर्ड नंबर पे और यहाँ से आपको यहाँ पर मिलेगा टू बैक का ऑप्शन, यहाँ से टू बैक कर देंगे। फिर आपको सेलेक्ट करना है बैकग्राउंड वाले, बैकग्राउंड पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से टू बैक कर देंगे। आपका अच्छे से यहाँ पर देख पाएंगे फिट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर कुछ टेस्ट लिखने हैं तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, प्लस पे क्लिक करना है। यहाँ से टेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको एक न्यू टेस्ट लेना है। टेस्ट में आपको अपना जो भी नाम है लिख लेना है, जैसे कि यहाँ पर डीजे अजय, इस तरह से टेस्ट को लिखना है। डन करके ओके करना है। इस टेस्ट को आपको यहाँ पर रखना है। यहाँ से इसका साइज बड़ा करना चाहते हैं तो आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इसके बाद आपको नीचे आना है ए वाले ऑप्शन पे, जो आपको नीचे ए वाला सिंबल दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। यहाँ से जब नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ए बी फ़ॉन्ट का, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ से कोई भी फ़ोन इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है। जो भी फ़ोन रखना चाहते हैं फ़ोन को सिलेक्ट करके ओके कर देंगे। अब आपको इसका कलर चेंज करना है तो आप यहाँ से कलर वाले ऑप्शन से यहाँ पर कोई भी कलर रख सकते हैं इस तरह से। नीचे आपको स्ट्रोक वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इसका स्ट्रोक यहाँ से दे सकते हैं, किसी भी कलर का स्ट्रोक देना चाहते हैं आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे यहाँ से। इस तरह से आपको इसका स्ट्रोक शैडो जो भी है आप यहाँ पर दे सकते हैं और इसे छोटा करके आप यहाँ पर अच्छे से रख सकते हैं, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अब आपको जो एल्बम सॉन्ग है उसका नाम लिखना है तो उसके लिए आप प्लस पे क्लिक करेंगे। यहाँ से एक न्यू टेस्ट लेंगे और टेस्ट में आपको जो भी एल्बम सॉन्ग का नाम है आपको यहाँ पर सिंपली लिख लेना है या यूनिकोड आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर यूनिकोड पेस्ट कर देता हूँ, डन कर देना है, ओके कर देना है। इस टेस्ट को आप यहाँ पर ऊपर रखेंगे। इसके बाद आपको वापस आना है ए वाले सिंबल पे, जो नीचे आपको ए वाला ऑप्शन मिलेगा इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको नीचे आना है, ए बी फ़ोन पे क्लिक करना है। इसके बाद आप माय फ़ोन पे जाएंगे और यहाँ से आपको फ़ोन को सिलेक्ट कर लेना है। आपका जो भी फ़ॉन्ट है फ़ोन से फ़ोन को सिलेक्ट करके ओके कर देंगे। अब आप इसका कलर चेंज करेंगे तो आपको ऊपर इसका कलर वाला ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर कलर वाले ऑप्शन पे जाएंगे, प्लस पे क्लिक करके यहाँ से आप कोई भी इस तरह से कलर को सिलेक्ट करेंगे, ओके कर देंगे। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे जाना है। इनेबल करके आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ से वाइट कलर सेलेक्ट करके ओके कर देना है। नीचे आपको फाइव या सिक्स पॉइंट इस तरह से रखना है, ओके कर देना है। नीचे आएंगे तो शैडो वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से इनेबल करके आपको इस तरह से वाइट कलर या यहाँ पर येलो कलर इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है, जो भी कलर रखना चाहते हैं। कलर को सिलेक्ट करके यहाँ पर ऑप्सिटी हंड्रेड पॉइंट रखना है। अब ब्लर रेडियस पॉइंट है आपको टेन पॉइंट रखना है और यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से इसका साइज इस तरह से बड़ा कर देना है, ये आपका हो जाएगा। यहाँ पर देख पा रहे होंगे।
अब आपको इसी तरह से नीचे कुछ टेस्ट और लिखने हैं। तो जैसे कि हमने आपको यहाँ पर दो तीन टेस्ट लिख के बता दिया है कि आप यहाँ से इसका कलर चेंज करेंगे, फॉन्ट चेंज करेंगे, इसका स्ट्रोक देंगे, शेडो देंगे। आपको उसी तरह से बाकी सारे टेस्ट को लिख के उसका कलर फॉन्ट चेंज करके अच्छे से रख लेना है। तो टेस्ट में क्या क्या लिखना है, कैसे लिखना है, हम आपको दिखाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगला टेस्ट है यहाँ पर गंगा नहले बाणी। तो इस तरह का जो टेस्ट है आपको लिख के उसका कलर चेंज करके आपको यहाँ पर अच्छे से रख लेना है। इसके बाद जो सिंगर है उनका नाम लिख लेना है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे सिंगर अंकुश राजा। इस तरह से सिंगर का नाम लिख के आपको उसका कलर फॉन्ट चेंज करके आपको यहाँ पर रख लेना है अच्छे से। इसके बाद आपको जो भी सिंगर है उनका पीएनजी इमेज लगाना है। तो उसके लिए आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है और सिंगर का जो भी इमेज है आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो कुछ इस तरह से आप सिंगर का इमेज सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर इस तरह से सिलेक्ट करना है और क्रॉप करके आपको ओके कर देना है। इसके बाद इस इमेज को आप यहाँ पर रखेंगे। यहाँ से इसका साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर इसका साइज़ बड़ा करके रखना है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरह से आपको इस इमेज को यहाँ पर रख लेना है। अब आपको अगला इमेज जो लगाना है प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है फ्रॉम गैलरी से। अगला इमेज कुछ इस तरह का है, आपको सिलेक्ट करना है और क्रॉप करके ओके कर देना है। इस इमेज को आप यहाँ पर रखेंगे। यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ से थोड़ा छोटा कर देंगे। छोटा करके आपको इस इमेज को यहाँ पर रखना है। यहाँ पर देख सकते हैं। अब अगला इमेज जो लगाना है फ्रॉम गैलरी से आपको सेलेक्ट करना है। फ्रॉम गैलरी से कुछ इस तरह का जो डीजे का इमेज है, जो डीजे साउंड का इमेज है, आपको सेलेक्ट कर लेना है, ओके कर देना है। इस इमेज को आपको छोटा करके यहाँ पर रखना है। इसे छोटा कर लेंगे, छोटा करके आपको यहाँ पर रख लेना है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरह से आपका हो जाएगा। तो इस तरह से आप डीजे सॉन्ग के लिए पोस्टर बना सकते हैं, थंबनेल बना सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।